नमस्ते दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल स्वाद हमेशा में आप सभी का स्वागत है दोस्तों नवरात्री शुरू होने वाली है और नवरात्री में सभी के घरों पे बिना प्याज और लसुन की सबजियां बनती है तो मैं आप सभी लोगों के लिए लाने वाली हूँ नौ दिन विदाउट ओनियन एंड गार्लिक की रेसिपी तो आज है हमारा एपिसोड वन जिसमें हम बनाने वाले हैं राजमा राजमा बनाने के लिए हमने याप एक कूकर लिया है कूकर में हम राद भर भी गोई राजमा को डाल देंगे और जितना हमने राजमा लिया है उसका दोगुना पानी हम इसमें डाल देंगे एक बड़े चमच हम इसमें नमक डालेंगे और एक दालचिनी का तुकड़ा डालेंगे सबी चीजों को आपस में मिला कर हम कूकर का डखकन बंद कर देंगे और इसको 5-6 सीटी अच्छी तरीके से उबालाने देंगे जब तक कि हमारा राजमा बोईल हो रहा है हम आपे अपनी दूसरी तैयारी कर लेते हैं मैंने आपे 5-6 टमाटर को इस तरीके से बड़े टुकडों में काटा है तीन से चार टुकडे मैंने आपे अद्रक के लिए हैं चार हरी मिर्चिया लिए हैं जिसको मैंने बीच से तोड लिया है चार से पाच काजु है यह सबी चीजों को हम एक पेस्ट बना लेंगे मिल्कुल इस तरीके से आपको पेस्ट बनाना है अब हम यहापे अपनी दूसरी तैयारी कर लेते हैं राजमा हमारा अच्छी तरीके से बॉइल हो चुका है और यह अच्छी तरीके से पग भी चुका है राजमा का पानी हमको फेक ना नहीं है, हम इसका यूज आगे करेंगे, अब हम इसको साइड में रख देते हैं अब हम अपनी आगे की त्यारी कर लेते हैं, मैंने आप एक कड़ाई लिया है, कड़ाई में हम तेल डालेंगे, तेल को अच्छी तरीके से गरम होने देंगे 6-6 मद्स में देंगे और 2-3 मट्स में देंगे, लिए सबी चीज से अच्छी तरीके से मिक्स हो चुकी है, अब हम इएत्ज सुखे मसाले डालेंगे सबसे पहले हम एक चमच इसमें नमक डालेंगे नमक अप ध्यान से डालेगा क्योंकि हमने पहले भी डाला है आधी छोटी चमच हम हल्दी पॉडर डालेंगे एक चमच भरके हम यहां पे तीखी वाली लाल मिर्ष डालेंगे एक बड़े चमच हम यहां पे धनिया करेंगे और आद ही चोटी चमच यहां पर गरम डालेंगे सबी मसालों को अच्छी तरीके से अम इसको पकने देंगे 5-6 मिनिट अच्छी तरीके से भूण चुकत हैं मसाले से तेल बिलंग होने लगे हैं अब राजमा बोल करके रखा था था मुस्कों डाल देंगे और राज लेतल देखे 10-15 मिट में अच्छी तरीके मेडियम फ्लेम में अपते नियम अप्त में से दर प्लेम कावह दुऌने अबあनको अब हाजमें ने है, बढ़ाज में लाका के हमारा तियार हो चुका है अगर आप लंग मेरेlat चैनल पर नई है और मेरे वीडियो को पहली बार स्क्राइब किजिए लौन किया, शेयर कि कॉमेंट किजिए और मैं नवरात्री के लिए इसी तरीके से नो अलग-अलग रेसिपीज लाते रहूंगी तो अब मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में बाई बाई दोस्तों